ये कहानी है सच्ची दोस्ती की और दोस्ती निभाते हुए अपने फर्ज को पूरा करने की। क्या होता है जब दो दोस्त वादे के मुताबिक 20 साल बाद मिलते हैं? ये कहानी है सच्ची दोस्ती की और दोस्ती निभाते हुए अपने फर्ज को पूरा करने की। क्या होता है जब दो दोस्त वादे के मुताबिक 20 साल बाद मिलते हैं? 20 साल बाद एक पुलिस अधिकारी बड़ी फुर्ती से सड़क पर गश्त लगा रहा था। रात के अभी मुश्किल से 10 बजे थे, लेकिन हल्की हल्की बारिश तथा ठंडी हवा के कारण सड़क पर बहुत कम आदमी नजर आ रहे थे। सड़क के एक छोर पर एक गोदाम था। जब पुलिस अधिकारी उस गोदाम के करीब पहुंचा तो उसके दरवाजे के पास उसने एक आदमी को देखा। वो आदमी मुंह में बिना जला हुआ सिगार दबाए झुककर खड़ा था। पुलिस अधिकारी उसके पास गया तो उस आदमी ने कहा, मैं उसका यहाँ इंतजार कर रहा हूँ। हमने 20 वर्ष पहले यहाँ मिलने का वादा किया था। आपको मेरी यह बात कुछ अजीब लग रही होगी, लेकिन ये सच है। ये कहकर उस आदमी ने दियासलाई की तीली जलाकर सिगार सुलगाया। उस जलती हुई तीली के उजाले में पुलिस अधिकारी ने उस आदमी का चेहरा देखा। उसका चेहरा पीला था, आंखों में चमक थी तथा दाहिनी भौं के पास एक छोटा सा दाग था। उसके टाइपिन में एक बड़ा सा हीरा कुछ अजीब तरह से जड़ा हुआ था। उस आदमी ने दोबारा कहना शुरू किया, बीस वर्ष पहले इस गोदाम की जगह एक रेस्तरां हुआ करता था। आज से ठीक बीस वर्ष पहले ऐसी ही रात को मैंने अपने सबसे अच्छे मित्र जिमी के साथ उस रेस्तरां में खाना खाया था। उस रात हमने निश्चय किया था कि अगली सुबह अगले बीस वर्षों के लिए हम एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। इन वर्षों में हम जीवन में कुछ बनने के लिए संघर्ष करेंगे और जो कुछ बन पाएंगे, बनेंगे। ठीक बीस वर्ष बाद इसी समय हम फिर यहीं मिलेंगे, चाहे इसके लिए हमें कितनी ही दूर से क्यों न आना पड़े तथा हमारी कैसी भी परिस्थिति क्यों न हो। ये सुनकर उस पुलिस अधिकारी ने कहा, ये तो बड़ी दिलचस्प बात है। वैसे जब से आप जिमी से अलग हुए, क्या उसके बारे में आपको कुछ नहीं पता चला? कुछ समय तक तो हम एक दूसरे को पत्र भेजते रहे, लेकिन ये पत्र व्यवहार केवल एक डेढ़ साल तक ही चल सका, उसके बाद बंद हो गया। पर मुझे पूरा विश्वास है कि यदि जिमी जीवित होगा तो मुझसे मिलने जरूर आएगा। मैं एक हजार किलोमीटर दूर से उससे मिलने के लिए यहाँ आया हूँ। ये कहने के बाद उस आदमी ने अपनी घड़ी देखी। घड़ी में छोटे छोटे हीरे जड़े हुए थे। पुलिस अधिकारी ने अपना डंडा घुमाया और वहां से चला गया। करीब 20 मिनट बाद एक लंबा आदमी उस आदमी के पास आया। उसने ओवरकोट पहना हुआ था तथा कॉलर से कानों को ढका हुआ था। उसने पूछा, क्या तुम बॉब हो? क्या तुम जिमी वेल्स हो? इंतजार करने वाले आदमी ने खुशी से लगभग चिल्लाते हुए कहा। उस लंबे आदमी ने खुशी से उसके हाथों को अपने हाथों में थाम लिया और बोला, हाँ बॉब, चलो। अब किसी अच्छी जगह पर बैठे और बीते दिनों की बात करें। और दोनों एक दूसरे का हाथ थामे हुए चल पड़े। दवाइयों की एक दुकान के सामने से गुजरते हुए उस दुकान की रोशनी में उन्होंने एक दूसरे का चेहरा ठीक से देखा।
बॉब को उस लंबे आदमी का चेहरा देखकर कुछ संदेह हुआ। फिर वह अचानक गुस्से में भड़क कर बोला, तुम जिमी वेल्स नहीं हो। मैं मानता हूँ कि 20 वर्षों का समय बहुत अधिक होता है, लेकिन इतना अधिक भी नहीं कि एक आदमी की नाक चौड़ी से पतली हो जाए। इसके जवाब में उस लंबे आदमी ने कहा, ऐसा होता है कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन 20 वर्षों में एक अच्छा आदमी बुरा आदमी बन जाता है। 20 वर्ष पहले तुम एक अच्छे आदमी थे, लेकिन आज एक बुरे आदमी बन गए हो। खैर, ये कागज लो और पढ़ो। बॉब ने कागज का टुकड़ा उसके हाथ से ले लिया और पढ़ने लगा। जब उसने कागज को पूरा पढ़ लिया तो उसके हाथ कांपने लगे। कागज में लिखा था, बॉब, हमने जहां मिलने का वादा किया था, वहां मैं बिल्कुल ठीक समय से पहुंच गया था। पर जब तुमने सिगार सुलगाने के लिए दियासलाई जलाई तो मैंने तुम्हारा चेहरा देखा और मुझे ये देखकर बहुत आश्चर्य हुआ कि तुम वही आदमी हो जिसकी तलाश शिकागो पुलिस कर रही है। मुझे तुम्हें उसी वक्त गिरफ्तार कर लेना चाहिए था, लेकिन मैं तुम्हारा दोस्त होने के कारण ये काम नहीं कर सका। अब मैंने पुलिस के ही दूसरे आदमी को सादे कपड़ों में तुम्हें गिरफ्तार करने के लिए भेजा है, और यही यह कहानी समाप्त होती है। Please do like and subscribe.